तो डियर स्टूडेंट, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बी 6 सेमेस्टर के यानी कि बी छठे सेमेस्टर के ज्योग्राफी यानी कि भूगोल के फर्स्ट पेपर यानी प्रथम प्रश्न पत्र के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर के बारे में। तो यदि आपकी परीक्षा भूगोल की लगी है तो आपको वीडियो कंप्लीट जरूर देखनी चाहिए, आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी क्योंकि इस वीडियो में बहुत सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो आपकी परीक्षा में इस बार आने वाले। बहुत ही हार्ड वर्क करके वीडियो बनाई गई है, तो कंप्लीट देखेंगे तो आपको पूरी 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 पीडीएफ भी देंगे, क्वेश्चन भी बताएंगे, उसका उत्तर भी देंगे, पीडीएफ मिलेगी। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं। और आपका अपना ही चैनल success2u है, वीडियो अच्छी लगेगी, अगर जानकारी अच्छी लगेगी तो चैनल सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। आते हैं क्वेश्चन पे। पहला प्रश्न है आज की इस वीडियो का कि खनिजों का महत्व बताइए। ठीक है, तो खनिजों के बारे में बताना है। तो खनिज का मतलब आप लोग समझते ही नहीं समझते तो समझ लीजिए। खनिज वो चीज़ होती है जो ज़मीन से खोद कर या फिर खान से खोद कर निकाली जाती हैं। ठीक है, जैसे कि लोहा हो गया, जस्ता हो गया, ईंधन हो गया, ठीक है, इस तरह कोयला हो गया, ये सब चीज़ें क्या होती हैं, ये सब चीज़ें खोद कर या फिर खानों से खोद कर निकाली जाती हैं। ठीक है, बड़ी बड़ी खदान होती हैं वहाँ से। ठीक है, तो इनको हम खनिज तत्व खनिज तत्व बोलते हैं। और खनिज का महत्व क्या है, जो ज़मीन से निकलते हैं, जो खान से खोद कर निकाला जाता है, तो चलिए जानते हैं। वर्तमान युग में खनिज पदार्थों का महत्व बहुत अधिक है क्योंकि जिस देश में खनिज पदार्थ का अथाह भंडार उपलब्ध है, मतलब जिस भी देश में बहुत सारा स्टोरेज है या फिर जहाँ खाने हैं या फिर जहाँ खुदाई करने पे बहुत सारे खनिज तत्व निकलते हैं, उनका भंडारण उपलब्ध है, वही देश आज विश्व में सबसे अधिक आर्थिक, औद्योगिक और व्यापारिक उन्नत करने में सफल हो सका। क्योंकि आपको ऐसी चीज़ें मिलेंगी, कोयला हो गया, ठीक है, जस्ता हो गया, ठीक है, सीसा हो गया, ठीक है, लोहा हो गया, ईंधन हो गया, ये सब चीज़ें मिलेंगी तो क्या होगा, इन सब की ज़रूरत आज हर देश को है, हर देश में रहने वाले लोगों को है। तो सिंपल सी बात है कि आज जिस देश में ये रहेगा उसकी जो उन्नति है वो जो है आर्थिक रूप से स्ट्रोंग रहेगा और व्यापार के भी मामले में उन्नत करेगा। ठीक है, वही बताया गया। तो संयुक्त राज्य अमेरिका, रूस, Ukraine, England, Germany, France, Belgium और जापान ऐसे ही राष्ट्र हैं जिन्होंने अन्य देशों की अपेक्षा अधिक उन्नत की है, मतलब यहाँ पर अधिक खनिज तत्व पाए जाते हैं। आधुनिक सभ्यता बहुत अंशों तक खनिज पदार्थों पर निर्भर है। कृषि उद्योग, परिवहन और संदेह वाहनों आदि सभी का विकास खनिज संपदा पर ही अवलंबित है। खनिज पदार्थों की खोज के कारण ही आज विश्व की उष्णतम मरुस्थल पश्चिमी ऑस्ट्रेलिया, सऊदी अरब तथा ठंडे मरुस्थल विशेषकर अलास्का का आर्थिक विकास संभव हो पाया है। किसकी वजह से? खनिज की वजह से। तो खनिज का बहुत ही योगदान है, बहुत ही बड़ा महत्व है किसी भी देश की आर्थिक और व्यापारिक उन्नति को सफल बनाने में और उसको टॉप में लाने में। तो बहुत ही प्रमुख प्रश्न है, ध्यान से तैयार कर लीजिएगा, अगर प्रश्न आया तो इसी प्रकार लिखेंगे। अगला प्रश्न है कि लंबे समय तक परिवर्धनीय संसाधन कौन से होते हैं। तो ये क्वेश्चन हालांकि बहुत कम उम्मीद है आने की, लेकिन आपकी इच्छा तैयार कर सकते हैं, अदरवाइज इग्नोर भी कर सकते हैं। मेरी अकॉर्डिंग मैं इसको इग्नोर कर रहा हूँ।
अगला महत्वपूर्ण प्रश्न है कि मानवीय संसाधन किसे कहते हैं? तो ध्यान से सुनेंगे, प्राकृतिक संसाधनों के अतिरिक्त मानव संसाधन भी महत्वपूर्ण है। मतलब प्राकृतिक संसाधन जितना उपयोगी है हमारे जीवन के लिए, ठीक है, और उसी तरह मानव जो संसाधन है, मतलब कि जो चीज़ें प्राकृतिक से निर्मित हैं उनकी भी ज़रूरत है हमें, और जो मानव संसाधन यानी कि मानव द्वारा निर्मित जो चीज़ें हैं उनकी भी हमको ज़रूरत है। तो इन दोनों का जो महत्व है हमारे जीवन में, हमारे समाज में, हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि बिना मानव श्रम के प्राकृतिक संसाधनों का कोई मूल्य नहीं है। मानव ही अपने वातावरण में परिवर्तन कर उसमें पाए जाने वाले पदार्थों को अपनी आवश्यकता के लिए उपयोग में लाता है। उसी के परिश्रम के फलस्वरूप आज विश्व में कई कृषि वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है, तो कई खनिज पदार्थों का दोहन किया जाता है और कई निर्माणी उद्योगों का विकास संभव हो पाया है। पृथ्वी पर प्राप्त होने वाले प्राकृतिक संसाधनों का उपयोग करने के लिए मानव के विचार, उसके संगठन और श्रम सभी की आवश्यकता होती है। मतलब एक दूसरे के पूरक हैं। तो इस प्रकार आप लिखेंगे, इसका उत्तर महत्वपूर्ण साबित होगा अगर तैयार कर लेंगे तो उम्मीद है आने की एग्जाम में। अगला प्रश्न प्रस्तुत है कि अजैविक संसाधन कौन से होते हैं। तो चलिए अजैविक संसाधन के बारे में जानते हैं। ये आपके लिए एग्जाम के लिए तो महत्वपूर्ण है, आने वाले आप किसी भी कंपटीशन एग्जाम की या फिर आप एमए कर रहे हैं, फिर कोई भी चीज़ कर रहे हैं तो उसके लिए भी ये इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन। कंपटीशन की तैयारी कर रहे हैं तो बहुत ही बेहतर है। अजैविक संसाधन कौन कौन से होते हैं जानते हैं। तो अजैविक संसाधनों के अंतर्गत धरातल, चट्टानें आती, जो बड़ी बड़ी चट्टानें रहती हैं, आपने नाम तो सुना ही होगा, देखा भी होगा। वायु यानी कि हवा, जल, खनिज ईंधन में पेट्रोल, डीजल, धातुएं, भवन निर्माण, पत्थर आदि सम्मिलित किए जाते हैं। किसमें? अजैविक संसाधनों के अंतर्गत। मानव ने सदैव उनका उपयोग वस्तुओं बनाने के लिए या शक्ति की प्राप्ति के लिए किया है। तो इन सभी चीज़ों का इंसानों ने अपने लिए, अपने दैनिक जीवन के लिए, अपने वस्तुओं के प्रयोग के लिए, अपनी पावर के लिए इनका यूज किया है। वायु न केवल जीवित रहने के लिए अमृत तुल्य है, जो आप ऑक्सीजन लेते हैं वो सिर्फ और सिर्फ आपके ऑक्सीजन मतलब कि सांस लेने के आपके जीवन के लिए ही नहीं तुल्य है या फिर महत्वपूर्ण है। ये आपके वायु शक्ति तथा नत्रजन, हाइड्रोजन, ठीक है, नाइट्रोजन भी प्राप्त किया जाता है इसी के माध्यम से। जल का उपयोग पीने या कृषि के अतिरिक्त शक्ति प्रदान में भी किया जाता है। मतलब कि एक ही प्रोडक्ट का या एक ही जो संसाधन है, प्राकृतिक हो चाहे मानवकृत हो, वो सिर्फ एक ही चीज़ के लिए नहीं है, उसके अलग-अलग यूज हैं और अलग-अलग जगहों पर उनका बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। जैसे कि पानी सिर्फ और सिर्फ पानी की पीने के लिए नहीं यूज करते, आप लोगों ने देखा होगा सिंचाई भी की जाती है, बहुत सारी चीज़ों को धुला भी जाता है, बहुत चीज़ों की सफाई की जाती है। तो इस तरह बहुत सारे अलग-अलग एक चीज़ के अनेक कार्य हैं। तो इस प्रकार आप इसका उत्तर लिखेंगे। महत्वपूर्ण प्रश्न है, पढ़ लीजिएगा, हेल्पफुल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन को बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि कुटीर व लघु उद्योग में अंतर बताइए। कुटीर उद्योग और लघु उद्योग का मतलब ये होगा कुछ कार्य ऐसे हैं जो घर में रहकर किए जाते हैं, और कुछ कार्य होते हैं जो घर से बाहर जाके किए जाते हैं। तो इन्हीं के बारे में क्वेश्चन है। तो पहले जानते हैं कुटीर और लघु उद्योग में अंतर। पहला है कुटीर उद्योग में इसी प्रकार आप लोग वहाँ पर लाइन बना के भी लिख देंगे तो आपको एग्जामिनर समझेंगे कि हाँ स्पष्ट दिखेगा, क्लियर दिखेगा। तो इसी प्रकार आप लोग लाइन खींचकर उत्तर लिखेंगे अगर प्रश्न आता है तो। तो कुटीर उद्योग में, कुटीर उद्योग मुख्यतः परिवार के सदस्यों के सहयोग से चलाए जाते हैं। ध्यान सुनेंगे, जो कुटीर उद्योग होते हैं, जो आपके घर में इंसान होते हैं, उनकी मदद से, उनकी हेल्प से घर ही में कर लिए जाते हैं या फिर चलाए जाते हैं। जबकि जो लघु उद्योग है, लघु उद्योग में सामान्यतः श्रमिक कार्य करते हैं, मतलब कि मजदूर लोग, नौकर लोग, बहुत सारे एम्प्लॉय जो होते हैं वो कार्य करते हैं। लघु उद्योग यानी थोड़े बड़े होते हैं, ठीक है। दूसरा अंतर है कुटीर उद्योग में, कुटीर उद्योग में मानव के हाथों का प्रयोग होता है। तो भाई इंसान जो है कुटीर उद्योग में हाथों से कोई कार्य करता है, ठीक है। जबकि लघु उद्योग में उत्पादन मशीनों द्वारा होता है, ठीक है। एग्जाम्पल के रूप में समझ लेते हैं, जैसे कि पानी की पैकिंग आपने देखा होगा कि बहुत लोग एक एक रुपये का पाउच बेचते हैं, ठीक है, तो हाथ से पैक कर दिए जाते हैं, ठीक है। वहीं पर लघु उद्योग में जो पानी पैक होता है, जैसे कि आपने बोतल में पानी पैक किया, पॉलीथीन में पानी पैक करते हैं, तो ये सब किस चीज़ से पैक होते हैं? मशीनों के माध्यम से पैक होते हैं। तो कुटीर उद्योग का मतलब ये हो गया जो हाथों से कार्य किए जाते हैं, हाथों से जो चीज़ बनाई जाती हैं या फिर कार्य किए जाते हैं, उनको हम कुटीर उद्योग कहते हैं। और जो मशीनों के उत्पाद उद्योगों द्वारा, मतलब कि लघु उद्योगों में उत्पादन जो है मशीनों और बड़े-बड़े जो इलेक्ट्रॉनिक इक्विपमेंट जो उपकरण होते हैं उनके माध्यम से किया जाता है, तो उसे लघु उद्योग कहेंगे। तो इसी प्रकार आप चार से पाँच अंतर जितना भी हो सके, जितना भी आपको आए उतना लिख दीजिएगा। काफ़ी हेल्पफुल प्रश्न है, इंडिकेट कर रहा हूँ ताकि आप तैयार कर सकें। अब बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न कह रहा है कि भूमिगत जल से क्या आशय है। तो भूमिगत जल के बारे में जानते हैं। उत्तर लिखेंगे कि भूपृष्ठ के नीचे पाए जाने वाला वह जल जो चट्टानों के छिद्रों, दरारों व परतों में स्थित होता है, भौम जल, भूमिगत जल अथवा अधो, ठीक है, अधोभौमिक जल कहलाता है। तो इस प्रकार के जल को हम भूमिगत जल कहते हैं। तैयार कर लीजिएगा। अगला कि हिमनद से क्या अभिप्राय है, तो ध्यान से सुनेंगे। पर्वतीय भाग जहाँ पर बड़े-बड़े पर्वत होते हैं, जहाँ पर पठार होते हैं, ठीक है, ऊंची-ऊंची पहाड़ियाँ होती हैं, तो पर्वतीय भागों में ऊंचे स्थानों पर स्थित हिम टोपी या हिम क्षेत्र से हिम राशि जब गुरुत्व के कारण निचले ढाल की ओर सरिता के रूप में प्रभावित होती है, मतलब कि एक लहर के रूप में, जैसे कि पानी ऊपर से आ रहा है ऐसे ऐसे, ठीक है, प्रभावित होती है, तो उसे पर्वतीय हिमनद कहते हैं, ठीक है। तो ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, गारंटी नहीं, गारंटी नहीं है कि आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन महत्वपूर्ण साबित हो सकता है। अगला प्रश्न है कि कृषि के मुख्य प्रकार कौन से हैं, तो चलिए जानते हैं। तो कृषि के विभिन्न प्रकारों के अनुसार पृथ्वी के धरातल को अनेक भागों में विभाजित किया जाता है। इन भागों में श्रमिकों की उपलब्धि, पूंजी, तथा व्यवस्था की प्राप्ति, भूमि की किस्म और उसकी उपलब्ध विविध तकनीक का प्रभाव आदि के आधार पर कृषि के रूप में देखने को मिलते हैं। तो कुछ प्रमुख प्रकार हैं। पहला है कि प्राचीन भरण पोषण करने वाली कृषि, ये हो गया। दूसरा हो गया गहन भरण पोषण करने वाली कृषि। अगला हो गया भू मध्य सागरीय कृषि, व्यापारिक अन्न उत्पादक कृषि, व्यापारिक फसल एवं पशुपालन कृषि। तो ये कुछ प्रमुख कृषि के प्रकार हैं। हालांकि आप इसी तरह लिख देंगे तो पूरे नंबर मिल जाएंगे, चार से पाँच लिख देंगे तब भी नंबर पूरे मिलेंगे। अगला के संसाधनों को वर्गीकृत कीजिए, तो इस क्वेश्चन को इग्नोर कर दीजिएगा, उम्मीद कम है आने की, ठीक है। हमारा मकसद यही है, हम आपको वही सारे क्वेश्चन बताएं जिनके आने की उम्मीद हो, फालतू के क्वेश्चन ना बताएं जिनकी उम्मीद आने की कम हो, क्योंकि समय जब ज़्यादा रहता, मान लीजिए महीने डेढ़ महीने बीस दिन पच्चीस दिन रहता है एग्जाम को, तो हाँ बताया जा सकता है कि हाँ भी क्वेश्चन आ सकता है। लेकिन जब तत्काल में एग्जाम लगे हैं एक दो दिन में, तो हमारा उद्देश्य यही कि हम आपको वो सारे क्वेश्चन बताएं जो पिछले वर्षों में बार बार पूछे जा रहे हैं, ऐसे कौन कौन से क्वेश्चन हैं और ऐसे कौन से क्वेश्चन हैं जो इस बार संभवता है कि आ सकते हैं, वही हम आपको बताते हैं, ठीक है। अगला प्रश्न है कि भारत के अपवाह तंत्र को कितने भागों में विभाजित किया गया है, तो आप इस क्वेश्चन को भी इग्नोर कर सकते हैं। हालांकि आपकी इच्छा है, पूरी पीडीएफ आपको हम देने वाले हैं, कहाँ पर देंगे, कैसे देंगे, कैसे मिलेगी, इसकी जानकारी भी हम आपको देंगे, लेकिन आपकी इच्छा तो तैयार कर सकते हैं, तो इग्नोर भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सूखे से बचाव के उपाय बताइए, यानी कि जब सूखा पड़ जाता है तो उससे बचाव करने के लिए हमारे पास क्या-क्या ऑप्शन है उसके बारे में लिखना है। तो सूखा एक प्राकृतिक आपदा है, यानी कि जो सूखा पड़ जाता है तो ये भगवान की देन है, प्राकृतिक आपदा है, जिससे पूर्णतः छुटकारा पाना एक असंभव कार्य है। जो प्राकृतिक चीज़ें होती हैं उसमें परमानेंट सोल्यूशन नहीं है, ठीक है, वो परमानेंट सोल्यूशन प्राकृतिक यानी भगवान ही दे सकते हैं। तो वहीं यहाँ पर बताया गया है कि जिससे पूर्णतः छुटकारा पाना असंभव है, असंभव कार्य है, परंतु मानव अपने प्रयोगों और प्रयासों से इस विपदा के प्रभाव को कम करने में ज़रूर सफल हो सका है। यानी कि आपने देखा होगा कि बहुत सारी बारिश होने लगती है, जब बहुत सारे पत्थर गिरने लगते हैं तो लोग उससे बचने के लिए अपने घर बनाते हैं, छत बनाते हैं, नाली बना देते हैं, पानी निकल जाए, पानी का निकासन कर देते हैं। तो अपना प्रयास वो ज़रूर करते हैं कि उस समस्या से निवारण के लिए अपने अथक प्रयास करते हैं ताकि इस समस्या से हम बचाव कर सकें। परमानेंट इलाज नहीं है, टेम्परेरी इलाज है, ठीक है। तो इस प्रकार आप लिखेंगे। कुछ प्रमुख उपाय हैं। पहला है कि यदि किसानों को पहले से कम वर्षा की सूचना दी जाए तो वे कम जल मांगने वाली फसलों का चयन कर सकते हैं, पहला है। दूसरा है कि वनों की अंधाधुंध कटाई रोककर भी वर्षा की अनियमितता पर काफ़ी हद तक अंकुश लगाया जा सकता है, ये दूसरा उपाय है। तीसरा है कि सूखाग्रस्त क्षेत्र, जहाँ पर सूखा पड़ गया उस क्षेत्र में यदि सिंचाई की आधुनिक विधियों का पर्याप्त विकास कर लिया जाए तो सूखे के दिनों में खेती की सिंचाई सिंचाई कर फसलों को नष्ट होने से बचाया जा सकता है, ठीक है। तो ये सूखे सूखा रोकने के उपचार हैं, बचाव हैं।
अगला है कि परिवहन के नवीन संसाधनों का समुचित विकास किया जाना चाहिए ताकि सूखे के दिनों में प्रभावित लोगों को राहत पहुंचाकर उन्हें भूखमरी से बचाया जा सके। तो कुछ ये अथक प्रयास हैं जो सूखे से बचाव के लिए किए जाते हैं और ये लोग करते भी हैं, ठीक है। तो इस प्रकार इसका परिचय लिखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अगला प्रश्न है कि अपक्षय की परिभाषा दीजिए। हालांकि क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, लेकिन उम्मीद है कि आएगा कि नहीं आएगा इसकी कोई गारंटी नहीं है, लेकिन महत्वपूर्ण है। तो जान लीजिए, अपक्षय उन विभिन्न भूपृष्ठीय प्रक्रियाओं का प्रभाव है जो चट्टान बड़ी बड़ी होती हैं, ठीक है, कि नष्ट होने तथा विघटन होने में सहायक होती हैं, लेकिन इसमें ढीले पदार्थों का बड़े पैमाने पर परिवहन नहीं होना चाहिए। इग्नोर कर सकते हैं, इंपॉर्टेंट कम उम्मीद है यानी कि आपकी इच्छा है तो आप पढ़ भी सकते हैं, लेकिन ये इंपॉर्टेंट है अपरदन वाला। जब गतिशील शक्तियाँ, उत्तर लिखेंगे अपरदन का कि जब गतिशील शक्तियाँ यथा हवा, हिमानी, नदी, लहरें, भूमिगत जल आदि के द्वारा धरातल पर चट्टानों में तोड़फोड़ की क्रिया की जाती है या फिर होती है, तो इस प्रोसेस को हम कहेंगे अपरदन। ध्यान रखेंगे, बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है एग्जाम के लिए, नोट कर लीजिए। ओके, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि वर्षा से क्या आशय है। वर्षा का सीजन है तो वर्षा के बारे में जान लीजिए, बारिश के बारे में। उत्तर लिखेंगे कि हवा में थोड़ी बहुत वाष्प हमेशा मिली रहती है। हवा में थोड़ी बहुत वाष्प हमेशा मिली रहती है। जब आपने कपड़ा सुखाने के लिए छत पे डाला होगा या फिर कहीं पर डाले होंगे, तो जब आप कपड़े धुलते हैं, धुलने के बाद सूखने के लिए डालते हैं, तो आप धूप लगती है या फिर आप घंटे दो घंटे बाद जाते हैं, तीन घंटे बाद, तो आपको देखते होंगे उसमें जो पानी था जो आप धुले थे वो सूख जाता है। तो कैसे जाता है? वो वाष्प बन के एक प्रक्रिया होती है, वाष्प बनकर वो आसमान में चला जाता है, ठीक है। तो वो वाष्प के माध्यम से जाता है, आपके वाष्प के माध्यम से कपड़े सूखते हैं। तो हवा में थोड़ी बहुत वाष्प मिली रहती है। हवा में निहित वाष्प द्रवीभूत होने पर जब बूंदों के रूप में धरातल पर गिरती है तो उसे हम वर्षा कहते हैं। द्रवीभूत मतलब कि बूंदों के माध्यम से, ठीक है, स्टेप बाय स्टेप, मतलब कि बूंद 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 आते हैं तो धरातल यानी कि धरती पर जब गिरती है तो उसको हम वर्षा कहते हैं। जब वायुमंडल में उपस्थित जल भारी हवाएं ऊपर उठने पर ठंडी होने लगती हैं तो संघनन की क्रिया में मेघों का निर्माण होता है एवं वाष्प कण जल कण की बूंदों में बदलकर भूमि पर गिरने लगते हैं, इसी को हम वर्षा कहते हैं। तो फिर से सुन लीजिए, वायुमंडल यानी कि ऊपर का एरिया जो आसमान का है, ठीक है, उसमें उपस्थित जल भारी भारी हवाएं ऊपर उठने पर ठंडी होने लगती हैं। ध्यान सुनेंगे, भारी हवाएं जब जाती हैं तो ठंडी होने लगती हैं, तो संघनन मतलब कि प्रोसेस होता है, तो मेघों का निर्माण होता है, ठीक है। तो वाष्प जो होते हैं वो कण कण में मतलब कि छोटे छोटे कण में बन जाते हैं और वही कण जल बन के आपके धरातल पर गिरते हैं, ठीक है, ज़मीन पर, तो उसको हम कहते हैं बारिश हो रही है, ठीक है। तो इसी प्रकार लिखेंगे इसका उत्तर, वर्षा के लिए निम्न अनुकूल दशाओं का होना आवश्यक है, पढ़ लीजिएगा, ठीक है, कि वर्षा कब होगी, जब ये सिचुएशन होती है तभी वर्षा होती है, कुछ सिचुएशन है जिनको आप पढ़ सकते हैं। अगला कि वर्षा के मुख्य प्रकार बताइए कि वर्षा कितने प्रकार के होते हैं, तो ध्यान से सुन लीजिए, वर्षा के प्रकार हैं यहाँ पर, वर्षा के सर्वप्रमुख तीन प्रकार हैं। पहला है संवाहिनिक वर्षा, ठीक है, सन वाहिनिक वर्षा, दूसरी चक्रवर्तीय वर्षा और तीसरी है पर्वतीय वर्षा। तो तीनों के बारे में आपको पढ़ना है, महत्वपूर्ण प्रश्न है। तो ध्यान से सुनेंगे, किसी स्थान पर सूर्य की सीधी किरण निरंतर पड़ने के कारण वायु गर्म होकर संवहन धाराओं के रूप में ऊपर उठकर चारों ओर फैल जाती है, जिससे वायु का तापमान गिर जाता है। घनी पवन क्रिया के कारण मेघ बनने लगते हैं और घनघोर वर्षा होने लगती है, ठीक है, इसको कहेंगे संवहनिक वर्षा, ठीक है। दूसरी है चक्रवाती वर्षा, ठीक है, तो इसमें भी आप लिख सकते हैं चाक, ठीक है, चक्रवात से आंतरिक भाग में जब भिन्न तापमान वाली पवनें यानी हवाएँ आपस में मिलती हैं तो ठंडी पवनें उष्ण पवनों के ऊपर यानी हवाओं के ऊपर ढकेलती हैं और उठने पर ये पवनें ठंडी हो जाती हैं तथा वर्षा करने लगती हैं, तो इसे चक्रवाती वर्षा कहते हैं। तो इसी प्रकार तीनों के बारे में पढ़ लेंगे, हेल्पफुल प्रश्न है। अगला क्वेश्चन है कि भारत में जनसंख्या के बारे में कई सारे जनसंख्या वितरण प्रतिरूप का संक्षेप में वर्णन कीजिए, जनसंख्या विस्फोटक के बारे में बताइए, जनसंख्या रोकने के उपाय बताइए, जनसंख्या बढ़ने के कारण बताइए। इसी तरह के प्रश्न आपको जनसंख्या पीरियड पूछे जाएंगे। हालांकि इस पीडीएफ में बहुत सारे क्वेश्चन इंक्लूडेड हैं जो कि मैं आपको Telegram व्हाट्सएप पे देने वाला हूं। वीडियो ज़्यादा लंबी ना हो, आपका टाइम वेस्ट ना हो, तो मैं आपकी जानकारी के लिए बता दे रहा हूँ। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर की जो पीडीएफ है ये आपको मिलेगी कहाँ पर। सबसे पहले आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहाँ पर Telegram व्हाट्सअप का लिंक मिलेगा, तो दोनों से ज्वाइन हो जाइएगा। और व्हाट्सएप पे जैसे ज्वाइन होंगे तो वहाँ पर आपको एक नीचे एडमिन का ऑप्शन मिलेगा, एडमिन पे जैसे क्लिक करेंगे नीले नीले कलर में लिखा रहेगा एडमिन, ठीक। क्लिक करने के बाद आप हमको पर्सनल मैसेज कर सकते हैं। एडमिन पे क्लिक करते हैं हमारा नंबर शो होने लगेगा, ठीक है। तो उस पर आप मैसेज कर दीजिएगा कि सर हमें बी ए सेकेंड वो बी ए सिक्स सेमेस्टर भूगोल यानी कि जियोग्राफी का फर्स्ट पेपर का महासंग्राम पीडीएफ चाहिए। जैसे आप इतना कहेंगे तो हम आपको सेंड कर देंगे, और ना भी कहेंगे तो हम आपको व्हाट्सएप और Telegram पे सेंड करने वाले हैं, तो कर देंगे। तो आप लोग डाउनलोड करके अपने एग्जाम की तैयारी कर लीजिएगा। बाकी आपका अपना ही चैनल success2u है, सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। हम अपना हंड्रेड परसेंट देने का प्रयास करते हैं। बाकी ऑल द बेस्ट एग्जाम के लिए। जय हिंद।